आपका मोस्ट विलकम है इस थीम के एपिसोड के अंदर जहां पर मैं आपके लिए टॉप थ्री ऐसे थीम लिखे आ ले हूं जिसे यूज़ करने के बाद आपका हुए वाउ क्या अमेजिंग थीम है और अगर आप मी यूई के से मी यूई को यूज़ करकर बोर हो गए हो पक गए हो तो बिलकुली ये तीनो थीम मिलके आपके माइन को रिफ्रेस्ट कर देंगे और आपको कहो जाना मजाएगा अपने फोन को यूज़ करने के लिए तो चलिए शुरु करना है सिंप्ली और अप्लाई करना है अप्लाई करने के बाद आपको कुछ इस तरीग瓜 जाज देखने को मिलता है अपने होंग स्किन पे जापए सारे आईकन काफी ज़ाइड़ एनिमेटेड है और कासी अछी से मूव कर रहे हैं जोगि देखने में काफी ज़ादी temperature so कर रहा है वहें पर यहां पर जो वाल्टी का आइकन है यह भी बिल्कुली जो बदल दिया गया है क्योंकि हमारा जो MIUI है वो कुछ अलग टैप के वाल्टी का आइकन को so करता है वहें पर अगर हम QS पैनल की बात करें आप देखें तो बिल्कुली अलग सेप में देखने को मिलता है और 1EY टाइप का आपको टाइमिंग बिल्कुली बीच में देखने को मिल जाता है यहां पर नैट्रोर्ग साथ सार वाल्टी का आइकन यह साथ चीजे भी यहां पर बदली हुई है वहें पर सेटिंग के और टाइप करते हैं सेटिंग के और आते हैं तो बैकडाउड में काफी कलर फूल डार्क टाइप का वाल पेपर देखने को मिलता है जहां पर आपको कुछ अलग-अलग सेफ बनाए हुई है और सारे आइकन के जो सेटिंग के आइकन है वो बिल्कुली चेंज कर दिये गए है जो कि देखने में हमें काफी ज़्यादा अच्छा सा लगता है वहें पर जो नीचे का नेप बार है ये भी बिल्कुली सेमसंग के नेप बार जाता है जो रिब्लेस हो गया है जो कि देखने में काफी ज़्यादा अच्छा लगता है वोगे पर dial pad की बात करें तो dial pad हमें simple देखने को मिलता है कोई change dial pad में नहीं आता है लेकिन सबसे बड़ा change हमें अपने home screen पे, log screen पे, settings और status bar में देखने को मिलता है और log screen में काफी big font के साथ आपको timing देखने को मिलता है जो कि काफी ज़्यादा beautiful सा look है जो provide करता है वोगी पर आप इसे charging पे डालते हो तो charging पे डालने के time आप देख पावें कि यहाँ पे आपको percentage सो हो रहा है काफी large icon के साथ और battery का icon भी है जो कि बिल्कुली अलग सा है जो look यहाँ पे provide कर देता है तो आप चलते हम अपने next theme की ओर हमारा next theme है holy special जहाँ अप्डेक्स तो holy 2020 भी 11 में लिखा हुआ है जिस वोई भी आप theme store से डाउन्वोड कर पाओगे और जैसे आप इस अप्लाई करको home screen पे आओगे आपके सारे जो icon है home screen के वो बिल्कुली colorful देखने को मिलते हैं और काफे जाड़ा interesting लगता है और जो background wall पे पर है काफे multi color यूज किया गया है तो काफे beautiful सा है timing भी आपको multi color में देखने को मिलता है वही पर network के बात करें ताको network बिल्कुली अलग से shape में दिखाई देता है वही पर हम आप पैनल की बात कर लेते हैं तो पैनल पर जो QA से यह भी बिल्कुली अलग से shape में नजर आता है और साथ सेहाथ यहाँ पर setting के जगा एक icon दिया गया है जो कि human का है अगर हम इस पर type कर देते हैं तो हम in कर जाते हैं settings के और जहाँ पर आप देख पाओगे कि सारे icon बिल्कुली colorful दिखाई दे रहे हैं और background में आपको holy special related wallpaper देखनी को मिल जाता है वही पर neighbor की बात करें तो neighbor तो same आपको MIUI जैसा देखनी को मिलता है लेकिन अगर dial pad के और आते हैं तो dial pad भी black और multi color का देखनी को मिल जाता है जो कि बिल्कुल यह जो अलग सा है जो अमेलिक सा है जो look provide कर देता है वह हम इसके lock screen के बात करें तो lock screen पे आपको timing, call, camera, messaging, temperature और कुछ अच्छे से thoughts उपर देखनी को मिल जाते हैं और यह पर हम charging पे से लगाते हैं आपको charging में कुछ खास चीज़ देखनी को नहीं मिलता है बट यहाँ पे corner पे आपको लिखाओ मिलता है charging 92% और साथ से यहाँ पे आपको network और बाके चीज़ें नजर आता है जो कि देखने में बिल्कुली अच्छा सा लगता है अब switch करते हैं अपने last और top number one theme की ओर इन तीनो three themes में से सबसे best theme मुझे ये लगा जो कि white or dark भी three है जिसे फिलाल में कुछ time से huge कर रहा हूँ जिसे apply करने के वारा को काफी कमाल की huge changing रहने को मिलेगा सबसे पहले आप बात कर सकते हो यहाँ पे home screen की जहां पर जो icon pack यूज किये गए है वो बिल्कुली animated है जैसा के first theme में मैंने आपको so किया था तो काफी अच्छा सा look लगता है इनके animated icon की वज़ा से साचा जो background wallpaper यूज किया गया है dark deep black type का और कुछ यहाँ पर जो curtain type के cut out है और timing है जो कि इसको बिल्कुली अलग सा layout प्राइट करते है और बिल्कुली कमाल के आपको जो डेखनी को मिल जाता है जहां तक icon है उस तो उपर ही आपको जो यह सारे shape दिखाई देते है और नीचे का word पे बिल्कुली blank दिखाई देता है जो कि यह काफी अच्छा लगता ह होई पर हम इसके network की बात करें तो network के बिल्कुली अलग level का दिखाई देता है और सासर बैटी का जो icon shape है वो भी बदल दिया गया है वोई पर आप देख पाए कि यहां पर आपका aim लिखावा रहा है और दे है और पूरा calendar वोला detail आपको show हो रहा है वोई पर setting भी काफी जा अच्छा लगा बाके दर themes के मुकावले यहां पर brightness का slider है यह भी आपको जो max और minimum देखनी को मिलता है वहाँ पर हम icon के उपर tap कर देते हैं तो setting आप देख पाऊ है कि अलग अलग shape में जो provide किये गए है और एक setting का icon बिल्कुल यह अलग layout के साथ है जो दिखाई देता है इतन setting में भी आपको कुछ अलग सा layout डिखाई देगा आप देख पाऊ है कि यहां पे जो split screen है यह भी जो colorful हो गया है और देखने में काफी ज़्यादा beautiful सा लग रहा है तो काफी कमाल का change यह theme आपको जो provide कर देता है वहाँ पर हम डाइलर की और बात करें तो डाइलर में है जो को मिल जाता है वह भाई काफी कमाल का आपको दिखाई देता है कुछ इस तरीके का जो कि भाई बिल्कुली beautiful सा है जो look देता है timing, wallpaper, charging इने में सब कुछ है जो बदल गए है और काफी कमाल के आपको combination देखने को मिल जाता है वहाँ पर अगर आप इसे charging से हटा के double type करते हो त आप देखे को volume panel कुछ इस तरीका dark में safe दिखाई देता है और कुछ इस तरीके transparent आपको देखने को मिल जाता है D&D और साथ सेया silent का यह option जो कि भाई देखने में काफी जाता है जो beautiful सा लगता है तिया पर जो इसका volume panel use किया गया है change किया गया इस theme के नुसार वो यह मुझे download भी है जो कर सकते हो तो I hope so guys की video पसंद आई होगी तो इसी तरह कि episode को continue रखने के लिए बस like करे अपने दोस्तों का share करे क्योंकि एक लंबे time के बाद फिर से मैं जो theme की video लेके आया हूं तक आपका प्यार और support मिलता है तो मैं इसे weekly कर दूँगा या फिर आपको जो 2-3 days म एक दो थेम की video देखने को मिलेगी बाट या डिपेंड करता है कि आप इसे कितना ज्यादा पसंद करते हो तो गाइज आतले इतना ही मिलते नेक्स वीडियो में तब तक लिए बबाए